हेलो AQUARIUS, AQUARIUS यानी KUMBH राशि। नमस्ते, मैं सुरेश गौड़ स्वागत करती हूँ आपका आपके अपने SSS HINDI TAROT पर। तो आज हम <clears throat> health, wealth, career, job, relation और सिंगल्स, इन सब की ओवरऑल रीडिंग करेंगे, जो एक जनरल रीडिंग है। जैसा कि आप जानते हैं ये सब पर 100% रेजोनेट नहीं होती, जिस पर जितनी रेजोनेट होती है प्लीज़ आप उसे एक्सेप्ट कर सकते हैं। तो ये 13 FEBRUARY से 19 FEBRUARY के लिए वीकली यानी साप्ताहिक रीडिंग होगी। तो चल, चलिए चलते हैं कि KUMBH राशि के लिए ये दिन कैसे रहने वाले हैं या ये सप्ताह कैसा रहने वाला है। यूनिवर्स गाइड मी प्लीज़, KUMBH राशि के लिए ये दिन कैसे रहने वाले हैं। आपका health, wealth, students, job, business, singles, relationship and guidance. The devil. तो आपको अपने एडिक्शंस छोड़ने की ज़रूरत है। अगर ये HEALTH के लिए आया है, अगर आप अपनी HEALTH ठीक करना चाहते हैं, इम्प्रूव करना चाहते हैं, तो इन दिनों लग रहा है कि सिचुएशन कुछ ठीक नहीं लग रही है, कुछ आप हेल्दी महसूस नहीं कर रहे हैं, कुछ थका थका सा, हारा हारा सा, कुछ बीमारी, कुछ परेशानी से आप जूझ रहे हैं। तो लेकिन अगर आप इससे बाहर आना चाहते हैं तो जो आपको एडिक्शंस हैं, जैसे जुआ खेलने की है या दारू पीने की है या कुछ ऐसी चीज़ें, ऐसी सिचुएशन जो आपको, जो आपकी HEALTH को ख़राब कर रही है, उस कंट्रोल को छोड़ने की ज़रूरत है। उन बाधाओं से, उन परेशानियों से आपको बाहर निकलने की ज़रूरत है। अपने आसपास के एनवायरनमेंट को साफ़ सुथरा करने की ज़रूरत है। लोबान से या घर में मेडिटेशन, प्रेयर करके, हीलिंग करके आप इस, इस बाधा से, इस परेशानी से बाहर आ सकते हैं। और जो या, या तो अ, कोई आप, आपके घर में आपके घर का माहौल ख़राब कर रहा है जिसकी वजह से आपको, आपको बाधाएँ आ रही हैं, आपका HEALTH ख़राब हो रहा है, या तो कहीं ऐसी जगह पर आप गए हैं जो ज, ज, जहाँ से आप नेगेटिविटी को लेकर आए हैं, अपने घर में अपनी HEALTH को आपने ख़राब किया है, तो उन चीज़ों से, उस एनवायरनमेंट से आपको बचने की ज़रूरत है। उस, उस एनवायरनमेंट को साफ़ सुथरा करने की ज़रूरत है, अपने आसपास के माहौल को ठीक करने की ज़रूरत है, या फिर ऐसे लोगों से जो, जो आपके साथ बैठकर पीते हैं, जुआ खेलते हैं या कुछ ना कुछ गलत काम करते हैं, तो उन, उन गलत कामों को छोड़ने की आपको ज़रूरत है ताकि आपका HEALTH ठीक हो सके, आप इसमें इम्प्रूव कर सके। तो उस एडिक्शंस को, उन परेशानियों को, उन दिक्कतों को छोड़िए और अपने स्वास्थ्य को ठीक कीजिए। ये WEALTH के लिए आया है, ये टू ऑफ पेंटिकल्स। तो अगर आपके पास दो दो ऑप्शन हो सकते हैं। अगर आप बिजनेस कर रहे हैं या जॉब करना चाहते हैं या फिर आप कोई ये, कोई फाइनेंस वगैरह का काम करना चाहते हैं तो आपके पास दो दो ऑप्शन हो सकते हैं, लेकिन उनमें से आपको एक को फॉलो कर, फॉलो करना पड़ेगा। अगर आप दोनों ऑप्शंस को साथ लेकर चलेंगे, अगर जगलिंग के फेस में रहे तो आप दोनों ऑप्शंस को, दोनों अपॉर्चुनिटीज़ को अपने हाथ से गंवा सकते हैं। तो आप आप अपनी लाइफ में स्टेबिलिटी लाइए, बैलेंस लाइए और ये जो आप जो अप एंड डाउन जा रहे हैं, जो आप जगलिंग के फेस में हैं, उससे बाहर निकलिए और एक डिसीज़न लीजिए। एक डिसीज़न लेकर अगर आप पैसा लगाते हैं, चाहे वो फाइनेंस है, चाहे बिजनेस है, चाहे जॉब है, तो आप उसमें काफ़ी तरक्की कर सकते हैं, आगे आप बढ़ सकते हैं। तो आपको ये जगलिंग करनी छोड़नी होगी और जो आप दो दो ऑप्शन लिए हुए हैं, दो दो आप स्टेबिलिटी अपनी लाइफ में नहीं ला पा रहे हैं, जगलिंग कर रहे हैं, जो जो अप एंड डाउन आपके आप जा रहे हैं, तो उसे उससे आपको बाहर निकलने की ज़रूरत है। अगर आप ऐसा कर लेते हैं, एक तरफा आप डिसीजन ले लेते हैं, तो काफ़ी इम्प्रूव आप कर सकते हैं। HEALTH wise, wealth wealth wise आप काफ़ी इम्प्रूव करेंगे, काफ़ी सक्सेस अपने आप को कर सकते हैं। लेकिन समय रहते आपको इसमें काम करने की ज़रूरत है, समय रहते आपको एक डिसीजन लेने की ज़रूरत है और उस पर अपना एफर्ट लगाने की ज़रूरत है, एनर्जी डालने की ज़रूरत है, मेहनत करने की ज़रूरत है और आप इसमें काफ़ी कामयाबी हासिल कर सकते हैं। लेकिन अगर आप जगलिंग के फेस में रहे तो परेशानी में आप आ सकते हैं। एस ऑफ स्वॉर्ड्स, तो जिन परेशानियों से, जिन बाधाओं से आप जूझ रहे थे पास्ट में, तो वो दिक्कतें आपकी इधर ख़त्म होती दिखाई दे रही हैं। तो आपको मेंटली क्लियरिटी लाने की ज़रूरत है, क्लियरिटी के साथ आपको आगे बढ़ने की ज़रूरत है। अगर आप आप मेंटली डिस्टर्ब हैं, मैं अगर आप क्लियरिटी नहीं ला पा रहे हैं तो उसमें उसमें क्लियरिटी लाइए और एक डिसीज़न लीजिए। जो जो चीज़ें जो आपको बाधाएँ दे रही हैं उनको आप काट फेंकिए, उनको छोड़ दीजिए और एक डिसीज़न लेकर आपको क्लियरिटी के साथ, प्योरिटी के साथ, दिमाग के साथ काम लेना है और आपको क्या पढ़ाई करनी है, कौन सी लाइन में जाना है, वो चूज़ करके आपको उसमें एफर्ट लगाने हैं, मेहनत करनी है और एक ब्रांड न्यू बिगनिंग उसके प्रति आपको करनी है। अगर समय रहते क्लियरिटी के साथ, प्योरिटी के साथ समय रहते आप इसमें एक्शन ले लेते हैं तो आप काफ़ी काफ़ी इसमें विक्ट्री हासिल कर सकते हैं, काफ़ी ऊंचा पद आप पा सकते हैं, काफ़ी सक्सेस आप पा सकते हैं। और अगर साथ साथ आप जॉब कर रहे हैं तो उसमें भी आप काफ़ी अगर सोच विचार करके दिमाग से काम लेकर अगर आप उसमें काम करेंगे तो काफ़ी अच्छा आपकी जॉब भी साथ में जा सकती है। तो आपको जो बातें, जो परेशानियां आ रही थी, जो जो चीज़ें आपको परेशान कर रही थी, उनको छोड़ दे दीजिए, उनको काट दीजिए, उनको ख़त्म कर दीजिए और एक विचार बन ब, विचार करके एक क्लियरिटी के साथ, प्योरिटी के साथ एक एफर्ट लगाइए, मेहनत लगाइए और अपनी एनर्जी ठीक कीजिए और समय रहते इसमें एक ब्रांड न्यू बिगनिंग कीजिए ताकि धीरे धीरे करके ये आपको विक्ट्री दे सके, सक्सेस दे सके और आप इसमें प्रोग्रेस कर सके। The fool job के लिए ये आपका आया है। तो अगर बिना सोचे समझे आँख मूंद कर आपको कोई भी डिसीजन नहीं लेना है। एक बच्चे की एनर्जी की तरह आप भगवान को अपने आप को सरेंडर कर दीजिए और उस पर उसको फॉलो कीजिए। अगर आप एक बच्चे की एनर्जी की तरह आगे बढ़ते हैं, एक इनोसेंट बच्चे की तरह लॉयल्टी के साथ, ईमानदारी के साथ, समझदारी के साथ एक्शन लेते हैं और इस पर काम करते हैं तो काफ़ी आगे आप बढ़ सकते हैं। अगर आप इसमें बचपना करेंगे, बचपना दिखाएंगे, एक बच्चे की तरह बिना सोचे समझे इसमें आगे बढ़ेंगे तो आप इसमें काफ़ी नुकसान उठा सकते हैं। आ, आई हुई जो आपको जॉब मिल रही है उसे भी आप ख़त्म कर सकते हैं। तो बचपना छोड़िए, पागलपन छोड़िए और एक ऑनेस्टी के साथ, ईमानदारी के साथ, एक इनोसेंट बच्चे की तरह, एक समझदार बच्चे की तरह आगे बढ़िए ताकि आप को जॉब मिल सके और आप अपने CAREER को अच्छा बना सकें। अगर आप ऐसा करते हैं तो काफ़ी इसमें आप तरक्की कर सकते हैं, धीरे धीरे करके आप प्रोग्रेस कर सकते हैं और आपकी जॉब अच्छी जा सकती है। तो आपको इस पर एफर्ट लगाना है, मेहनत करनी है, एनर्जी डालनी है, कोशिश करनी है और एक अच्छे बच्चे की तरह, एक इनोसेंट बच्चे की तरह इसमें आपको आगे बढ़ना है। अगर आप बिना सोचे समझे आंख मूंद कर बचपना करते हैं, नादानी करते हैं और बिना सोचे समझे इसमें कूद पड़ते हैं तो आप परेशानी में आ सकते हैं। तो आपको सोच सोच विचार करके समझदारी के साथ समय रहते इसमें एक्शन लेने की ज़रूरत है, इस पर काम करने की ज़रूरत है। जस्टिस, ये बिजनेस के लिए आया है। तो जैसा आप बोएंगे वैसा आप काटेंगे, जैसा आप कर्म करेंगे वैसा फल आप पाएंगे। अगर आप किसी ईमानदारी और लॉयल्टी के साथ अच्छा बिजनेस करना चाहते हैं तो आपका आपको इसका अच्छा रिजल्ट मिल सकता है। और लेकिन अगर आप किसी के साथ धोखाधड़ी करते हैं, चालबाजी करते हैं तो उसके अकॉर्डिंग यूनिवर्स आपके साथ न्याय करने वाले हैं। अगर आपके इसमें कोई लीगल मैटर चले हुए हैं तो यूनिवर्स जी आपको इसमें ब्लेस करने वाले हैं। आपको अगर आप तो उसमें सॉल्व होने वाले हैं। और अगर आप इलीगल मैटर्स लेकर खड़े हुए हैं तो उसमें भी आपको यूनिवर्स आपको बख्शने वाले नहीं हैं, उसका फल भी यूनिवर्स आपको देने वाले हैं। अच्छे कर्म का अच्छा फल मिलेगा और बुरे कर्म का बुरा फल मिलेगा। आपको जो आप, आपके लाइफ जो अप डाउन चल रही है, जो आप बैलेंस नहीं बना पा रहे हैं, जो स्टेबिलिटी नहीं ला पा रहे हैं, तो आपको अपने बिजनेस में स्टेबिलिटी लाने की ज़रूरत है, बैलेंस बनाने की ज़रूरत है, है और जो अप डाउन जो हो रहा है उसको स्थिर करने की ज़रूरत है। और क्लियरिटी के साथ, प्योरिटी के साथ आपको इसमें एक्शन लेने की ज़रूरत है। यूनिवर्स जी आपको ब्लेस करेंगे, यूनिवर्स जी आपको आशीर्वाद देंगे अगर आप ईमानदारी के साथ और सच्चाई के साथ आगे बढ़ते हैं। इस बिजनेस में आप काफ़ी अच्छा प्रोग्रेस करेंगे, तरक्की करेंगे, आपको न्याय मिलेगा। और अगर आप किसी गलत चीज़ का बिजनेस करते हैं, गलत पैसा लगाते हैं, तो उसके अनुसार आपको यूनिवर्स उसका रिजल्ट आपको देने वाले हैं, उससे आप बच नहीं सकते। तो फिलहाल के लिए जो आपका चल रहा है वो आपके फेवर में चल रहा है, तो आपको ऑनेस्टी, ईमानदारी के और लॉयल्टी के साथ इस बिजनेस को आगे बढ़ाने की ज़रूरत है। एक नई बिगनिंग, नई शुरुआत करने की ज़रूरत है। आप इसमें कामयाब हो सकते हैं, तरक्की कर सकते हैं और आगे बढ़ सकते हैं। स्टूडेंट्स, ये स्टूडेंट्स के लिए आया है। अगर आप एक ये सॉरी, ये सिंगल्स के लिए आया है। अगर आप सिंगल्स हैं और रिलेशन में जाना चाहते हैं तो आप इसमें आगे बढ़ सकते हैं। डेट्स पर जाइए, घूमिए फिरिए, मौज मस्ती कीजिए, अपने अपने लोगों से मिलिए, उन लोगों से मिलिए जो आप आपकी भावनाओं को जानते हैं, आपको समझते हैं, आप जैसे उनके विचार हैं, और उनसे मिलकर गेट टुगेदर कीजिए, फैमिली के साथ एंजॉय कीजिए, मौज मस्ती कीजिए। ये ये रिश्ता आपके लिए आगे जाकर खुशियाँ ला सकता है। काफ़ी प्रोग्रेस आप इसमें कर सकते हैं, तरक्की आप इसमें पा सकते हैं। ये रिश्ता आपके को खुशी देने वाला हो सकता है। जो भी रिश्ता आपको मिलने वाला है वो आपके लिए लकी साबित हो सकता है। तो आप इसमें आगे जा सकते हैं, आगे इसमें बढ़ सकते हैं। काफ़ी प्रोग्रेस, काफ़ी तरक्की आप इसमें कर सकते हैं। The lovers, ये अगर आप रिलेशन में हैं या relationship में जान, जाना चाहते हैं तो ये एक डिसीजन, समय रहते डिसीजन लेने का समय है। समय रहते आप इसमें डिसीजन लीजिए और जो आमने सामने बैठकर जो आप में खामियां हैं, जो परेशानियां हैं, जो दिक्कतें इस रिश्ते में आ रही है, उनको एक दूसरे के साथ शेयर कीजिए। हो सकता है कि आप में से किसी एक, किसी को दूसरे के प्रति एडिक्शन हो सकती है, किसी के प्रति अट्रैक्शन हो सकता है जो आपको आगे जाकर परेशानी में डाल सकता है। तो आपको उन सब चीज़ों को शेयर करने की ज़रूरत है। और अगर आप उनके साथ एक दूसरे को को एक्सेप्ट करते हैं तो यूनिवर्स आपके साथ है, ब्लेसिंग्स आपको मिल रही है। ये रिश्ता आपके लिए अच्छा जा सकता है क्योंकि आप एक दूसरे के लिए बने हैं, एक दूसरे पर, एक दूसरे से सच्चे मन से प्यार करते हैं, एक दूसरे के लिए दूसरे की भावनाओं को आप समझते हैं। तो जो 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 आप में थोड़ी बहुत एडिक्शंस हैं, जो परेशानियाँ हैं, जो दिक्कतें हैं, जो बाधाएँ हैं, उनको आपको आमने सामने बैठकर डिसीज़न लेने की ज़रूरत है, उनको शेयर करने की ज़रूरत है और फिर उसके बाद आप आगे जा सकते हैं लाइफ में। यूनिवर्स जी आपके साथ हैं, ब्लेसिंग्स आपको मिल रही है। समय रहते आप में, आपको इसमें एक डिसीज़न लेने की ज़रूरत है। तो और साथ में आपको काम करने की ज़रूरत है। एस ऑफ वॉन्ड्स, जो बाधाएँ, जो परेशानियाँ, जो दिक्कतें आपको आ रही थी, ये गाइडेंस के लिए है, तो उनको आप वो परेशानियाँ, वो दिक्कतें आपकी ख़त्म होती हो, हो, हो सकती हैं। आपको एक समय रहते ब्रांड न्यू बिगनिंग करने की ज़रूरत है। तो धीरे धीरे करके ये अपॉर्चुनिटी आपको खुशी दे सकती है, आप आगे बढ़ सकते हैं लाइफ में। आपको एक बिगनिंग करने की ज़रूरत है, एक शुरुआत शुरुआत कर, शुरुआत करने की ज़रूरत है। जो परेशानियाँ, जो बाधाएँ, जो कष्ट आपको आ रहे थे, उन्हें छोड़ने की ज़रूरत है, उन्हें ख़त्म करने की ज़रूरत है। उनको भूल कर आप लाइफ में आगे बढ़िए, एक ब्रांड न्यू बिगनिंग कीजिए, एक शुरुआत कीजिए। इसका रिजल्ट आपके फेवर में आने वाला है। काफ़ी अपॉर्चुनिटी आपको मिल सकती हैं अगर आप एक ब्रांड न्यू बिगनिंग कर लेते हैं, एक शुरुआत कर लेते हैं, तो आपका ये काफ़ी अच्छा जा सकता है, काफ़ी सक्सेस हो सकता है ये सप्ताह। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर एक नई वीडियो के साथ मिलेंगे। अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट्स करना बिल्कुल मत भूलिए, क्योंकि इससे मोटिवेशन मिलता है, हेल्प मिलती है, प्रोत्साहन मिलता है। और वैसे भी मेरा चैनल नया है तो अगर आप एक कमेंट्स भी करते हैं तो मुझे वीडियो बनाने में काफ़ी खुशी होती है, हेल्प मिलती है। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर एक नई वीडियो के साथ मिलेंगे। अपना प्यार और आशीर्वाद बनाए रखिए। नमस्ते, thank you so much.